रजनीकांत पिछले कई दिनों से सुर्खियों में जगा बनाए हुए हैं। आज उनकी जेलर फिल्म देश और दुनिया भर में रिलीज हुई है। और इस फिल्म को लोगो द्वारा तकरात्मक प्रतिक्रिया हैं मिल रही है। फिल्म के पहले हाफ में रजनीकांत और योगी बाबु के सीन्स को सराहा जा रहा है। धरेश्वर प्रस्त के पूर्व अध्यक्ष स्वामी शुधानंद सरस्वती और वर्तमान अध्यक्ष स्वामी साक्षात करता नंद सरस्वती से मुलाकात कर उनसे आश्चिरवाद लिया मौसम ने यदी साथ दिया तो अभिनेता रजनीकांद गुरुवार की सुभा के दानना धाम के दर्शन के लिए यहां से रवाना होंगे पता दे प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता रजनीकांद लगपक हर साल उत्राखन का दौरा करते हैं रजनीकांद ने बताया उत्राखन की शांतवादियां उन्हें बहुत बाती हैं रजनीकांद ने बताया उन्हें उत्राखन पहुचकर शांतिक अनुभव होता है जिसके कारण वो अक्सर यहां आते हैं साथी रजनीकांद रशिकेश के ग्रामिन शेत्र गोहरी माफी में पहुचे इस दौरान उन्होंने ग्रामिनों के साथ बातचीत भी की दरसल इससे पहले ही सोपरस्टार रजनीकांद अपनी फिल्म धरबार के लिए भगवान और अपने गुरू का अश्रवाद लेने पहुचे थे तब भी वो फिल्म की सक्सेस के लिए देभूमी पहुचे थे इस बार भी जेलर की सफलता के लिए रजनीकांद उत्राखन पहुचे हैं कल सुपरस्टार रजनीकांद के दार ना जाएंगे पंजाब केसरी टीवी के लिए रिशिकेश से रमीर नौट्याल के रिपॉर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद